मसाज ना केवल आपको रिलाक्स फील करवाती है बलकि स्वास्त से संबंधित कई बिमारियों में भी आपके लिए फाइदेमन साबित होती है जैसे सरदर्द, बदंदर्द, आर्थराइटिस, कैंसर, बलड प्रेशर आदी बिमारियों में भी मसाज के जरिये इन्हें रोका जा सकता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि मसाज आपकी सेक्स लाइफ को भी एक्साइटिंग बना सकती है तो चलिए, मैं आपको बताती हूँ कुछ सेक्स मसाज टिप्स, जो आपकी सेक्स लाइफ को बहतर बनाने में आपकी मदद करेगा मसाज के जरिये आप ना केवल अपने पार्टनर का मूड बना सकते हैं, बलकि उनकी सेक्स के प्रती इक्छा भी बढ़ा सकते हैं उनके शरीर के उन सेंसिटिव पार्ट्स पर मसाज कीजे, जहां उन्हें उत्तेजना पैदा होती हो तो हम बोल सकते हैं कि सेक्स मसाज भी यौन संबंध स्थापित करने से पहले की जाने वाली क्रियाओं में से एक है जो आपको और आपके पार्ट्नर को करीब लाकर और्गैजम तक ले जाने में मदद करती है तो बस अगर किसी दिन आपके पार्ट्नर का मूड ना हो, तो आप सेक्स मसाज के जरिये अपने पार्ट्नर का मूड बना सकते हैं तो अब मैं आपको बताती हूँ कुछ सेक्स मसाज की टिप्स सर की मसाज अगर आपके साथ ही ठकान महसूस कर रहे हो या फिर तनाव में हो तो आप सर से मसाज की शुरुवात कर सकते हैं बड़े ही प्यार से उनके पूरे सर की मसाज कीजिए और फिर धीरे से उनकी गर्दन पे प्यार भरी किस कीजिए इससे ना केवल उनकी ठकान उत्रेगी बलकि वो अच्छा भी फील करेंगे कंधों पर मालेश आप अपने साथ ही को अच्छा महसूस कराने के लिए उनके कंधों पे मालेश भी कर सकते हैं मसाज से पहले कंधों पे हलका सा गरम तेल जरूर लगाएं और फिर धीरे धीरे मसाज करें याद रहे ज्यादा दबाव ना डालें ऐसा करने से ना केवल आपके साथी का तनाव दूर होगा बलकि वो आपकी तरफ आकरशित भी होंगे पीठ पर मसाज पीठ और कमर का एरिया बहुत सेंसिटिव होता है वहाँ मालिश करके आप अपने पार्टनर की काम एक्छा को जगा सकते हैं पीठ पे मालिश करने के लिए तेल लेकर अपनी उंगलियों को हलके हलके अपने पार्टनर की पीठ और कमर पर मसाज करें आप चाहें तो उन्हें अपनी उंगलियों से छेड़ भी सकते हैं सीने पे मसाज एक स्टडी में पता चला है कि 24 प्रतिशत महिलाओं के सीने पे मसाज करने से कामेख्छा जाकती है इसका एक फायदा ये भी होता है कि इससे breast cancer के खत्रे से बचा जा सकता है तलवों की मालिश लोशन वा तेल की सहायता से आप अपने पार्टनर के तलवों की भी मालिश कर सकते हैं अपनी उंगलियों को धीरे धीरे अपने पार्टनर के दोनों तलवों पर फेरें आप चाहें तो अपनी उंगलियों की सहायता से अपने पार्टनर के अंगूठे की भी मसाज कर सकते हैं ये बहुत ही sensitive हिस्सा होता है इससे ना केवल आपके पार्टनर को अच्छा लगेगा बलकि वो आपकी तरफ और आकरशित भी होंगे कूलों की मसाज बट और थाइस के बीच का एरिया भी काफी sensitive होता है तो आप हलके से गरम तेल की मदद से दीरे दीरे वहां मसाज कर सकते हैं हाथों की मसाज पैर के तलवों की मसाज की तरह ही हाथों की मसाज भी बहुत माइने रखती है आप उंगलियों से होते हुए कलाईयां और कलाईयों से भुजाओं तक मसाज कर सकते हैं उसके बाद अपने पार्टनर का mood और इशारा समझते हुए आप आगे बढ़ सकते हैं मसाज सेक्स करने के बाद आप थकान और तनाव से मुक्त होके romantic हो जाएंगे और अपने साथी के साथ एक बहुत ही यादगार समय भी बिताएंगे तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि कौन सी वो जरूरी बाते हैं जिनका ध्यान रखना बहुत important है सेक्स मसाज देते समय जोर ना डाले बल्कि धीरे धीरे और पूरी भावनाओं के साथ ही मसाज करें यदि इसके बाद भी आपके पार्टनर की यौन संबंद स्थापित करने की इच्छा ना हो तो उनकी respect करें इस वीडियो में हमने जाना कि कैसे सेक्स मसाज की सहायता से हम अपने पार्टनर की कामेक्छा को जगा सकते हैं और उसे खुश कर सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो, तो नीचे comment या email के जरिये हम से जरूर पूछें हमारी पूरी कोशिश रहती है कि आपके सवालों का जवाब जल से जल दिया जाए तब तक के लिए स्वस्त रहें, खयाल रखें